महुआ उपखन के पावटा गाउं में गुर्जर समाज के बीच खेली जाने वाली डोल्ची होली कुछ ऐसे खेली जाती है मानो दो सेनाई लड रही हैं इसमें महिलाएं भी शरीक होती हैं जो मर्दों पर कपड़े से बने कोड़े बरसाती हैं और मर्द कोड़े की मार से बचाव के लिए पानी की बोचार करते हैं यहाँ पहले गाउं के युवा डोल्ची से होली खेलते हैं फिर गाउं की महिलाएं उन्हें पीट पर कोड़े मारती हैं ये होली शहिड बलू की याद में खेली जाती है। बताया जाता है कि हजारों वर्ष पूर गुर्जर समाज के आत्म सम्मान के लिए गाउं के बलू गुर्जर ने दुशमनों से लड़ाई लड़ी और इस लड़ाई में बलू का सिर धर से अलग हो गया। उसके बाद भी वो दुश्मनों से मुकाबला करता रहा और लड़ता हुआ वीरगती को प्राप्त हुआ शहीद बलू गुर्जर की याद में ही ये होली सेकडो वर्षों से खेली जा रही है गाउं के लोग ये भी मानते हैं कि जिस वर्ष भी यदि होली का आयोजन नहीं हो तो उस वर्ष गाउं में बड़ी अन्होनी हो जाती है ऐसे में प्रतिवर्ष गाउं में डोल्ची होली का आयोजन होता है बतादें कि इस होली का मुख्य उद्देश शहीर वल्लू उर्जर की याद के साथ गाउं में प्रेम, प्यार और भायचारा बढ़ाना है इसके अलावा गाउं के युवाव को शारिरिक रूप से मजबूत करना है ताकि देश की सेवा या फिर किसी भी प्रकार की अन्याव शक्ता पढ़ने पर गाउं के युवा बढ़ चड़ कर योगदान दे सकें